गोड मॉर्निंग स्टुडेंट्स वेलकम टू ब्रेमचन मेमोरियल पॉब्लिक स्कूल स्टुडेंट्स आज हम सीखेंगे लैंप में कलरिंग करना तो यू गैन सी मैंने अलड़ी एक लैंप यहाँ पर ड्रॉ की है आपकी बुप में यह लैंप है तो आपको उसमें जो भी यह इंडिकेट किये गए हैं कलर्स इसके according उसमें कलर फिल करना है यहाँ पर मैंने यह जो ड्रॉ किया है इसमें अपने according देखीए कलर को इंडिकेट किया है तो मैं उन्हीं कलर को इसमें फिल करूँगी okay yes students you have to fail it with the help of crayons you can see I have a crayons color okay yes so हम coloring करना इसमें start करेंगे first देखिए इसमें हम red करेंगे coloring मैंने आपको बताया तो बेटा आपको कैसे करने होती है अगर आप राइट से कर रहे हैं तो राइट से ही coloring करेंगे don't coloring left and right okay yes यह देखिए sleeping line से मैंने इसमें coloring किये है okay next like this okay अगर आप right side से कर रहे हो से to write से करेंगे अगर आप left side से कर रहे हो तो आप left से करेंगे अगर आप इस तरह से left right करेंगे तो वह coloring अच्छी नहीं होती है कि आप इसमें ऐसे करेंगे ओकि यह जहां पर हमें जरूरत होती हम पर हम फ्लैंटिंग यूज कर लेंगे अधर्वाइस कि इस टैप से करेंगे ओकि देखिए हमारा फिल हो गया है नेक्स्ट मैंने लिया है बिटा ग्रीन कलर अब इसमें मैं स्लैंटिंग लाइन से फिल करूए क्योंकि स्पेस कम होता है तो हम उसी के अकॉर्डिंग कलरिंग करते है लाइक दिस ओके यह देखिए एक भी कलर आउट लाइन से बाहर नहीं होना चाहिए देखिए कितना अच्छा अट्रेक्टिव लग रहा है इसमें इंडिकेट दिया था तो मैं इसमें औरेंज फिल करूँगी इसमें आपको कर्व में करना है क्योंकि यह कर्व में ड्रो है तो हम इसमें कर्व में करेंगे इस तरह से आपकी बुक में जो भी कलर लैंप में इंडिकेट किये हैं आपको वही फिल करने ओके इसमें ब्लू कलर बटा इसमें मैंने ब्लू की उस किया है इसमें इसको में स्टैंडिंग लाइन में करूंगी हुआ इसमें करेंगें स्टैंडिंग लायल था लाइम इसमें अधिस अंग पार्गर्णी नाइण में स्टैंड लाइन एक्ट्रें जाएं ब्लू रिएम पार्व में येलू कलर यूस करेंगे कि इस ताइप से ओके यह देखिए वहना बटक यह डेक्सट डार्प ब्लू कलर के यह लैम्प का नीचे का पॉर्शन है आपको बुप में बहुत अच्छे से इसको फिल करना है ओके दैन परपल कलर करूंगे इसमें क्योंकि यह कर्ब में है बिटा तो मैं इसमें कर्ब में कलर करूंगे ठीक है राइक दिस इस तरह से इस इतना ज्यादा आप अच्छी कल्डिंग करो कि उतनी ज्यादा ड्रॉइंग अट्रेक्टिव लगती है इस टाइप से आपको इसे फिल करना है इसमें ब्राउन कलर यूज करेंगे अगर आपकी बुक में है तो आप इसमें जो भी कलर इंडिकेट किया आप उसको वही फिल करेंगे इसमें दैन यह ओके यह जो बेटा सर्कल दिया है देखिए ओकिए सर्कल में आपकी बुक में दिया है इसमें मिरर स्टोन आती है राउंड में वो आपको इसमें पेस्ट करने है अगर आपके पास एविलेबल है तो आप इसमें जो सर्कल में छोटी छोटी स्टोन वाले मिरर स्टोन आती है वो आपको इसमें पेस्ट करने हैं आपकी बुक म दिया हुआ ठीक है और मैं इसमें आपको बताती हूँ आपको अभी मेरे पास देखिए यह एविलेबल है इस टाइब से आपको इसमें स्टोन लगाने हैं अगर है तो बहुत ज्यादा अट्रेक्टिव लगेगी अगर मेरा राप इसमें पेस्ट करोगे तो अधरवाइस मिरेर स्टोन दिया है तो आपको बही यूज़ करना है ठीक है लाइक देखिए इस टाइब से आपको इसमें स्टोन लगाने है छोटे छोटे सरकल में यह देखिए हमाई ड्रॉइंग कम्प्लीट हो चुकी है तो इस तरह से आप इसको फिल करें ओके थैंक यू हैव प्रॉज़ को बहाईब सुम्पटी